रेनबो सिवन चैनल की और से मदन गोपाल का सतरेंगी नमस्कार टूरिस्ट के लिए सबसे पहले लेटेस्ट जान करी और लेटेस्ट वीडियो लाने वाले चैनल को अभी तक आपनी सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस और इस ठंड में काम करने की इस फूर्ती भी आप लाइक के दौरा कोमेंट के दौरा प्रोवाइड करते हैं अब बात करें यदि आप नव वर्ष के उपर हिल इस्टेसन मनाली वग्यरा यानि हिमाचल आ रहे हैं उतराखंड आ रहे हैं तो उसमें आप इस पर कारकारिकर् स्नोफोल की संभावना बढ़ चुकी है इसलिए मैं ये वीडियो आपके लिए प्रस्त कर रहा हूं सिमला नारकंडा डलहोजी उत्राकंड का ओली और मनाली और बरमोर के आपको लेटेस्ट स्नोफोल अपडेट देने वाला हूं वीडियो पूरा देखिएगा और एक स्टोर मुख करन है कि स्टोरी टेप में रिप्लाई का उप्शन है नहीं इसलिए आपको मैं लाइक ही दे रहा हूं यदि आपका कोमेंट बहुत जरूरी है तो आप वीडियो जो वीडियो आ रहे हैं उन पर पोस्ट कीजिए मैं रिप्लाई देने का कोशिस जरूर करूंगा यद कि आप सिमला पहड़ों की रानी सिमला आ रहे हैं और यहां की रागानी है हिमाचल परदेश की तो आप उसके अंदर में नारकर्णा की बता रहा हूं नारकर्णा में 31 को स्नोपोल की संभावना बहुत कम हो जाता है तो आपकी किसमत कही जाएगी और एक जनवरी दो जनव नव वर्ष के उपर जो पस्मी विक्सोब है वेस्टन डिस्टरबेंस है वह आ रहा है कस्मीर की रस्ते हिमाचल होते वे उत्राहंड की ओर बढ़ेगा जिससे अभी मेदानों के अंदर जीरो डिगरी के लगबग तापमान चल रहे हैं आप कोमेंट कीजे आप यह वीडिय यहाँ देख रहाँ इस सिटी से इस सहर से देख रहा हूं इस गाउं से देख रहा हूं उससे हमें बहुत हल इस संबंधी प्रेडिक्शन करने में तो आप नार कंडा या शीमला में है तो आपको एक-दो जनुवरी को शनूफॉल देखने को मिल सकता है अब थोड़ा सा र देखने को मिले और एक दो जनूरी को सनोफल होगा तो तीन और चार को भी संभावना प्रबल हो जाती है इसी परकार हम बात करें डलहोजी की बहुत प्यारा सिटी है और यहां एक पीक है डेनकुंड वहां सनोफल होता है जैसे रोतंग पास में होता है मनाली में वैसे ही डल लगावाएं मिनी श्यूजर लेंड और आप कहेंगे तो वहां के वीडियो भी में बना सकता हूं और यहां आपको वही इस्तति है जो यहां की है फर्स्ट शेकंड थर्ड जनूरी को रेनफॉल और सनोफॉल बताया जा रहा है लेकिन सनोफॉल की संभावना है फर्स्ट औ की मोसम अनकूल होता है तो संभावना लग रही है कारेकरम बना लीजें यदि आप यहां आना चाहते हैं अब बात करें हम ब्रमोर की शीव नगरी ब्रमोर की और चंबाडिस्टिक में है डलहोजी भी चंबाडिस्टिक में है और बहुत अच्छा जगह है और यहां 84 मंदर इसे रिलेटेड वीडियो बने हैं मैं आई बटन पर लगा दूँगा पर मोर के बहुत स्यांदार जगह है शीव की नगरी आप आएं तो यहां आपको सनोफोल देखने को मिलेगा कब सनोफोल की बात कर रहा हूं रेनफोल की नहीं एक जनौरी और दो जनौरी को सनोफोल क संबावना तीन को भी मिल सकता है यदि एक को हो गया तो कारिकरम बना लें बहुत अची जगह रस्ता थोड़ा दुरगम है जरूर चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर आप वीडियो देख सकते हैं पूरी हमने कवर किया है बर मोर को मेरे को दिल से पसंद आया रस्त्य का करण मैंने एक पिछले वीडियो में बताया था पूरी जनौरी तिल जनौरी यदि आप मैं इसमें तीन चैर पांस तक ही बता रहा हूं और पूरी आप स्नौफोल की जानकरी चाहते हैं तो मैं आई बटन के उपर में लगा रहा हूं पिछला वीडियो और डिस्क्रिप् स्नौफोल की सम्भावना बन रही हैं और बात करते हैं प्रेटन-नगरी मनाली सनोषिटी मनाली मेरे ने दिया नाम अच्छा लगा होगा ने जिक्वा हैं कि उ सकते हां लेकिन मनाली में नहीं उपर वाले इस्तान में कौन से रोतांग पास मड़ी गुलाबा जहां तक आप पहुंच नहीं सकते टुरिस्ट अलाउड नहीं है और अच्छी रही तो नीचे आ जाएगा सनोफोल मॉल रोड पर तो बहुत अच्छी बात है लेकिन कम संभावना है ल लेकिन मेरे को लग रहा है अब आप अनुवर्वान लग लगा ले मैने कनफरम सब्स कहना छोड़ दिया एक वीडियो मेरा पीछा बड़ जाएगा और जैसरी जड़ी लगती है और ट्राफिक अपडेट के बारे में है कि डल होजी और मनाली के अंदर ट्राफिक की इस्तिती थोड़ी सी खराब सी है मतलब यदि आप सुबह जल्दी निकलेंगे तो आपको मनाली तक तो कोई प्रोब्लम नहीं होने वाले सुलांग वेली में आप जाएंगे सुलांग वे उनको में डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक मिल जाएंगे आप उनको जरूर देख लें यदि आप मनाली घुमना चाहते हैं चीपेस बजट में होटल और टेक्सी की जुरूत है तो डिस्क्रिप्शन में स्वागतम ट्यूरेजेंसी के नमर दिएगे उनसे आप कॉंटेक् स्क्रिन के लास्ट में जो वीडियो आरें उनको भी कलिक करके देखिएगा और आई बटन पर जो वीडियो आरें उनको भी देखिएगा वीडियो पुरा देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद जैहिन जै भारत